हेलो दोस्तों, sabah kurti design में स्वागत है आपका। आज हम प्लाजो में इलास्टिक लगाएंगे। इलास्टिक को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर बीच में निशान लगा लेंगे। इसके बाद फिर इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ भी निशान लगा लेंगे। ये देखिए, मैं चार निशान ऐसे लगा लिया हूँ। ये निशान जो है ज्वाइंट पर जाएगा। देखिए, इस तरह से ज्वाइंट पर निशान को रख के इलास्टिक को लगाएंगे। इलास्टिक को ऐसे रख के मार्जिन को अंदर फोल्ड कर लेंगे और बूट के नीचे इस तरह से दबा लेंगे इसको। इसके बाद ये जो मैं निशान लगाया हूँ ज्वाइंट पर रख लेंगे। ये देखिए, इस तरह से ज्वाइंट पर रखना है निशान को और यहाँ भी मार्जिन को अंदर फोल्ड करके इलास्टिक को अपने तरफ खींचेंगे। ऐसे इलास्टिक को खींच लेंगे। इसके बाद इलास्टिक के किनारी पर ही सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाने के बाद मैं ज्वाइंट पर मशीन को रोक लिया हूँ और मैं बैक के ज्वाइंट पर लेबल लगाऊंगा। अगर आपको लेबल नहीं लगाना है तो आप ऐसे भी इलास्टिक को लगा लें। लेबल को मैं लगा दिया हूँ। अब ये तीसरा निशान है, अब इस ज्वाइंट पर रखेंगे। ये निशान जो है साइड के ज्वाइंट पर आ रहा है। ये देखिए, ऐसे पलट लेंगे और मार्जिन को फोल्ड करके इलास्टिक को अपने तरफ खींच लेंगे और इस तरह से लब की सिलाई से इलास्टिक को लगा लेंगे। दोस्तों, आप वीडियो में बने रहिएगा। ये पहला तरीका है जो मैं इलास्टिक लगाने को बताया हूँ। अभी दो तरीका और है, मैं इलास्टिक लगा के आपको दिखाऊंगा। मार्जिन को इस तरह से फोल्ड करके और बीच में जो मार्जिन है उसे भी सही कर लेंगे और सिलाई चला लेंगे इस पर। दोस्तों, इसी तरह से ये इलास्टिक लगाना है। ये पहला तरीका आपको बताया हूँ। टाँकी को बांध के इस पर दाब की सिलाई चला लेंगे। सिलाई मैं चला लिया हूँ इस पर और ये बीच में गैप मैं इसलिए छोड़ा हूँ, इसमें डोरी डालना है तो ये गैप इतना मैं छोड़ दिया हूँ। इलास्टिक अगर ढीला हो तो आप इसमें डोरी आसानी से डाल लेंगे। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगा इलास्टिक लगाने का। प्लाजो मैं रख लिया हूँ और मार्जिन को इस तरह से फोल्ड कर रहा हूँ। एक बूट का मार्जिन ऐसे चारों तरफ फोल्ड करके सिलाई चला लेंगे।
मार्जिन फोल्ड करके सिलाई लगा लिया हूँ। अब ये इलास्टिक मैं लिया हूँ। जैसे पहले इलास्टिक पर मैं निशान लगाया था, ठीक उसी तरह मैं इस इलास्टिक पर भी निशान लगा लिया हूँ। यहाँ पर आप ध्यान देना, अब इलास्टिक को हम कपड़े पर रखेंगे। इस तरह से इलास्टिक को रखने के बाद निशान को ज्वाइंट पर रखेंगे। ये देखिए, ऐसे रख के इलास्टिक को अपने तरफ खींचेंगे और किनारी पर सिलाई चला लेंगे। दोस्तों इसी तरह से निशान को ज्वाइंट पर रख के और किनारी पर सिलाई को चला लेंगे। ये देखिए, धागे को कट कर लेंगे। धागा कट करने के बाद अब इलास्टिक को पलट लेंगे ऐसे। इस तरह से इलास्टिक को पलट के किनारी पर सिलाई चलाएंगे। दोस्तों इसी तरह से पूरे इलास्टिक पर सिलाई चला लेंगे। सिलाई मैं चला लिया हूँ। टाँकी को बांध के धागे को कट कर लेंगे। अब ये देखिए, मैं इलास्टिक इस तरह से लगा दिया हूँ। इस पर एक दाब की सिलाई चलाएंगे। इलास्टिक के चारों तरफ ऐसे सिलाई मैं लगा लिया हूँ। दोनों सिलाई के बीच में गैप छोड़ दिया हूँ डोरी डालने के लिए। आप वीडियो में बने रहें, मैं तीसरा तरीका बताऊंगा आपको। ये देखिए, मैं कपड़ा रख लिया हूँ। अब ये तीसरा तरीका से इलास्टिक लगाऊंगा। मार्जिन को फोल्ड करके चारों तरफ सिलाई चला लेंगे ऐसे। सिलाई मैं लगा लिया हूँ इस पर। अब इलास्टिक लगाऊंगा। इस इलास्टिक पर कोई निशान नहीं लगाना है। इलास्टिक को रख के मार्जिन को ऐसे फोल्ड करेंगे और किनारी पर सिलाई चला लेंगे। दोस्तों सिलाई चलाते समय ध्यान दें, इलास्टिक जो है सिलाई के नीचे नहीं आना चाहिए और कपड़े पर किनारी की सिलाई चलाएंगे। इसी तरह से इलास्टिक को लगाना है। ये इलास्टिक फ्री है, इस पर सिलाई बिल्कुल नहीं आना चाहिए। ये देखिए, मैं इस तरह से इलास्टिक को लगा रहा हूँ। यहाँ पर इलास्टिक को अपने तरफ खींच के कपड़े को सरका लेंगे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि सिलाई से इलास्टिक नहीं दबना चाहिए, नहीं तो ये कपड़ा हम सरकाएंगे तो कपड़ा सरकेगा नहीं। इसी तरह से पूरी इलास्टिक को ऐसे लगा लेंगे। ऐसे कपड़े को सरका के इलास्टिक को अपने तरफ खींच लेंगे और इलास्टिक को ऐसे ही लगाना है।
धागे को कट कर लेंगे। धागा कट करने के बाद हम इलास्टिक को ऐसे खींच के कपड़े को बराबर कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से इलास्टिक को खींचेंगे तो कपड़ा अपने जगह पर चला जाएगा। अब इस पर हम सिलाई चलाएंगे। एक दाब की सिलाई चलाएंगे बाहर के साइड में। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। डेली मैं नया डिज़ाइन अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूं। धागे को कट कर लेंगे। ये देखिए कितना फिनिशिंग आया है इलास्टिक में। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो कंप्लीट हो गया है।